नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। एक और नया ताज़ा अपडेट, लेटेस्ट न्यूज़ आप सभी किसानों के लिए लेकर हाजिर हो चुके हैं। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना का लाभ ले रहे किसानों के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। काफ़ी लंबे समय से 18वीं किस्त का इंतज़ार किसान कर रहे थे कि 18वीं किस्त का पैसा कब हमारे बैंक खाते में ट्रांसफ़र किया जाएगा। केंद्र सरकार की तरफ से फाइनली डेट आ चुकी है कि किस तारीख में ये पैसा ट्रांसफ़र होने वाला है। एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। प्रूफ के साथ सभी जानकारी यहाँ पर हम आपको देने जा रहे हैं। pm kisan योजना की 18वीं किस्त का पैसा आप इस प्रकार से ऑनलाइन चेक कर सकते हैं। किस प्रकार से चेक किया जाता है, कैसे देख सकते हैं घर बैठे ही अपने मोबाइल फ़ोन से, ये सभी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो के माध्यम से आपको हम देने जा रहे हैं। और बहुत से ऐसे किसान हैं जिनको इस बार 18वीं किस्त का पैसा नहीं मिल पाएगा, यानी कि 18वीं किस्त उनके बैंक खाते में ट्रांसफ़र नहीं की जाएगी। कौन से वे किसान हैं, किस वजह से इनको यह लाभ नहीं मिल पाएगा, तो चलिए उसके बारे में भी यहाँ पर हम आपको जानकारी देंगे। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सकें। चलिए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। देखिए, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की 18वीं किस्त का पैसा आपको मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा, ऑनलाइन यह चेक करने से पहले सबसे पहले आपको जाना है pm kisan योजना के पोर्टल पर। जी हाँ, हम आपको लेकर चलते हैं। देखिए, जैसे हमने pm kisan योजना लिखकर यहाँ पर सर्च किया और देखिए लिखा आ चुका है pm kisan. ये एक ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक है जिस पर हमने क्लिक किया। इसी प्रकार से आपको भी आ जाना है और देखिए यहाँ पर हम इसको हिंदी में ट्रांसलेट कर लेते हैं। अब देखिए ये हिंदी में ट्रांसलेट हो चुका है और यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं, माननीय प्रधानमंत्री 5 अक्टूबर 2024 को pm kisan योजना की 18वीं किस्त जारी करेंगे। यानी कि pm kisan सम्मान निधि योजना की जो 18वीं किस्त है वह 5 अक्टूबर 2024 को भारत के करोड़ों किसानों के बैंक खाते में ये 18वीं किस्त ट्रांसफर होने जा रही है। लेकिन इसी बीच कुछ ऐसे करोड़ों किसान हैं जिनको ये अट्ठारहवीं किस्त का पैसा नहीं मिल पाएगा। कौन से वे किसान हैं, इसकी भी जानकारी यहाँ पर हम आपको देंगे। देखिए यहाँ पर ये आपने अपडेट समझ लिया है और यहाँ पर कैसे आप अपना पैसा चेक कर सकते हैं कि आपको अट्ठारहवीं किस्त मिलेगी या फिर नहीं मिलेगी। सबसे पहले आपको क्लिक करना है अपना स्थिति जाने, यानी कि नो योर स्टेटस. अब जैसे हमने इस पर क्लिक किया, क्लिक होने के बाद देखिए यहाँ पर आपको लिखा मिलेगा अपना पंजीकरण क्रमांक जाने। जी हाँ, बहुत से ऐसे किसान हैं जिन्हें उनको अपना रजिस्ट्रेशन संख्या मालूम ही नहीं है कि उनका रजिस्ट्रेशन नंबर क्या है। तो कैसे आप पता कर सकते हैं? तो सबसे पहले वह जानने के लिए आपको इस पर क्लिक करना है। अब जैसे हमने इस पर क्लिक किया, अब देखिए यहाँ पर लिखा आ चुका है नो योर रजिस्ट्रेशन नंबर. यह जानने के लिए यहाँ पर आपको देखिए दो तरीके से आप यहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर निकाल सकते हैं। पहला है मोबाइल नंबर, दूसरा है आधार नंबर। सबसे पहले जिससे निकालना चाहे उसका आप चुनाव कर लीजिए। अब देखिए यहाँ पर यदि आप निकालना चाहते हैं आधार नंबर से तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे हमने इस पर क्लिक किया और देखिए यहाँ पर आधार नंबर का ये क्लिक हो चुका है, चुनाव हो चुका है। अब इस बॉक्स में यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर दर्ज करना है और इसके बाद यहाँ पर ये कैप्चा कोड दिया गया है, आपको इस बॉक्स में डालना है जब आप चेक करेंगे। और यहाँ पर देखिए गेट लिखा हुआ है, इस पर आपको क्लिक करना है। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, वह ओटीपी आपको दर्ज करना है और गेट डेटा पर क्लिक करना है। इतना करने के बाद आपकी फ़ोन की स्क्रीन पर जो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है वह आपको दिख जाएगा और इसी के साथ साथ ही आपके मोबाइल नंबर पर यानी कि इनबॉक्स में मैसेज के द्वारा आपका रजिस्ट्रेशन नंबर भी भेज दिया जाएगा। आप वहाँ से भी अपना रजिस्ट्रेशन नंबर को पता कर सकते हैं और इसी प्रकार से आप निकाल सकते हैं। देखिए यहाँ से तो आपने सीखा कि रजिस्ट्रेशन नंबर कैसे जाना जाता है, कैसे निकाल सकते हैं, क्योंकि इसी की आपको आवश्यकता होने वाली है। अब देखिए हम दोबारा से आपको लेकर आ चुके हैं गूगल क्रोम ब्राउज़र पर। अब यहाँ पर आपको लिखना है पीएम, माफ़ कीजिएगा पी एफ एम एस, ये लिखकर आपको सर्च करना है। दोबारा लिख लेते हैं पी एफ एम एस। जी हाँ, अब जैसे हमने इसको लिखकर सर्च किया, देखिए स्टेप बाय स्टेप सभी जानकारी आपको दी जा रही है, ध्यान से आपको देखना है। यहाँ पर देखिए DBT status of beneficiary and payment detail beta version 1.0 लिखा चुका है, हम इस पर क्लिक कर लेते हैं।
अब देखिए, भारत की जो राज्य सरकार है या केंद्र सरकार है, पीएफएमएस के माध्यम से ही चाहे आपका पेंशन का पैसा हो या स्कॉलरशिप का पैसा हो, लाभार्थियों के बैंक खाते में ट्रांसफ़र किया जाता है। जी हाँ, कैसे चेक कर सकते हैं? देखिए, सबसे पहले यहाँ पर आपको नीचे आना है और नीचे आने के बाद देखिए ये यहाँ पर एक कैटेगरी लिखा है ना, तो यहाँ पर क्लिक करके आपको सबसे पहले कैटेगरी का चुनाव करना है। पढ़ सकते हैं एनएसपी, pm kisan, नरेगा, पहल, और इसके बाद नीचे देखिएगा पहल के बाद यहाँ पर ये लिखा हुआ है पीएमएवाई सर्विस प्लस। इसी प्रकार से यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सभी स्कीम्स हैं, यानी कि राज्य का नाम भी है। तो यहाँ पर जो हम पैसा देखना चाहते हैं, pm kisan योजना का चेक करना चाहते हैं, तो यहाँ पर क्लिक करके आपको इसका चुनाव करना है। अब देखिए हमने चुनाव किया, यहाँ पर pm kisan लिखा आ चुका है। अब डीबीटी स्टेटस में आपको दो ऑप्शन दिए गए हैं, एक है बेनिफिशियरी वैलिडेशन का और दूसरा है पेमेंट का। अब देखिए हम pm kisan योजना का पेमेंट चेक करना चाहते हैं तो आपको इसी पर क्लिक करना है। यदि ऑटोमेटिक क्लिक है तो आपको दोबारा से क्लिक करने की आवश्यकता नहीं है। देखिए यह हमारा ऑटोमेटिक ही क्लिक पहले से ही है। अब जो आपने निकालना सीखा किसान का रजिस्ट्रेशन नंबर, तो वह नंबर यहाँ पर आपको दर्ज करना है। जी हाँ, इसी प्रकार से हमने आपको कहा था कि सबसे पहले आपको pm kisan योजना के पोर्टल पर जाना है, वहाँ से आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर निकालना है। जिसे निकालना नहीं आता इस प्रकार से चेक कर सकते हैं, और जिनके पास रजिस्ट्रेशन नंबर है इस बॉक्स में दर्ज कर दीजिए। मान लीजिए आपने इसमें अपना रजिस्ट्रेशन नंबर दर्ज कर दिया है, आपकी फ़ोन की स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार से ये वर्ड वेरिफिकेशन कोड दिए गए होंगे, यहाँ पर देख रहे हैं, ये ही इसी प्रकार से आपको इस बॉक्स में दर्ज करना है। तो चलिए हम आपको दिखाते हैं। अब देखिए दोस्तों, जैसे ये सबसे पहले स्मॉल में यहाँ पर लिखा हुआ है ना, स्मॉल में ई, तो हम स्मॉल में ही इसको ई लिख लेते हैं। इसके बाद यहाँ पर कैपिटल आर है आठ, और इसके बाद यहाँ पर ये आपको एल दिखाई देगा, इसके बाद पी और इसके बाद ए, माफ़ कीजिएगा यहाँ पर ए है और पी है। देखिए एच टी सेम ही है, सबसे पहले स्मॉल ई है, इसके बाद आर है आठ एल ए पी, देखिए सेम एच टी है ना, इसी प्रकार से आपको लिखना है, हमने आपको लिख कर दिखा दिया। अब यहाँ पर हम अपना जो हमारा रजिस्ट्रेशन संख्या है किसान का, यहाँ पर हम दर्ज कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने अपना ये नंबर दर्ज कर लिया है और ये कैप्चा कोड भी यहाँ पर दर्ज किया। इसके बाद यहाँ पर देखिए दो आइकन आपको नज़र दे रहे होंगे, दिखाई दे रहे होंगे। यदि आप रीसेट पर क्लिक करेंगे तो ये सभी चीज़ें यहाँ से हट जाएगी। तो आपको रीसेट पर क्लिक नहीं करना, आपको केवल क्लिक करना है सर्च के आइकन पर। तो चलिए यहाँ पर हम सर्च के आइकन पर क्लिक कर देते हैं।
देखिए दोस्तों, हमारे सामने अगला पेज ओपन हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो पर्सनल है वह हमने हाइड किया हुआ है। अब यहाँ से हम इसको स्क्रॉल डाउन कर लेते हैं। अब देखिए जैसे हमने यहाँ पर स्क्रॉल डाउन किया, सबसे पहले हम यहाँ पर दिखाते हैं कि इनको सत्रहवीं किस्त मिली या फिर नहीं मिली। तो देखिए यहाँ पर आप ये लिखा देख रहे होंगे, जी हाँ, यहाँ पर ये लिखा हुआ है सबसे पहले पर्सनल इन्फॉर्मेशन, जैसे कि application ID, beneficiary code, agency code, ये हमने हाइड किया हुआ है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं स्कीम कोड में यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, ध्यान से आपको देखना है। पर्पज नेम में इनकम सपोर्ट इंस्टॉलमेंट 17, यानी कि 17 किस्त तक इनका पैसा इनको मिल चुका है, यानी कि एक से लगाकर 17 इंस्टॉलमेंट इनके बैंक खाते में ट्रांसफ़र हो चुकी है। और जितना ये पेमेंट किया जा रहा है सरकार तरफ से आधार बेस्ड किया जा रहा है। अब इनको जो सत्रहवीं किस्त मिली थी, देखिए यहाँ पर रिक्वेस्ट की गई थी 14 जून 2024, वैलिडेशन हो गई थी ये 14 जून को ही। फंड स्टेटस अप्रूव्ड कब हुआ है ये 14 जून को। इसके बाद सैंक्शन ऑफ स्टेटस, सैंक्शन कब स्टेटस हुआ 15 जून 2024 को। अब जो फाइल स्टेटस है बैंक रिसीव 14 जून को। अब जो यहाँ पर क्रेडिट स्टेटस है, अब जो पर्सनल है जैसे कि PMS transaction ID, UTR number, ये हमने हाइड किए हुए हैं। अब नीचे लिए चलते हैं। नीचे आने के बाद देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, ये है बैंक ट्रांजैक्शन डेट, जिसमें सोलह छः दो हज़ार चौबीस लिखा है। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा डीबीटी के माध्यम से सत्रहवीं इंस्टॉलमेंट जो थी वह 18 जून 2024 को भारत के करोड़ों किसानों के बैंक खाते में ट्रांसफ़र की गई थी। तो इनको भी यह 18 जून 2024 को ही किस्त प्राप्त हो चुकी थी। अब यहाँ पर देखिए ये आपने इतना समझ लिया। अब बात करते हैं 18वीं किस्त के बारे में, क्या इनको 18वीं किस्त मिलेगी या फिर नहीं मिलेगी। तो चलिए अब यहाँ से हम इनको, ये हमने जैसे स्क्रॉल डाउन किया, यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले वो ही पर्सनल इन्फॉर्मेशन होती है। और देखिए यहाँ पर रिक्वेस्ट की गई है 25 सितंबर 2024 की। वैलिडेशन जो स्टेटस है ये यहाँ पर आप लिखा देख रहे हैं 28 सितंबर 2024 को उनको पूरा हुआ। अब जो फंड स्टेटस है 28 सितंबर 2024 को, यानी कि अप्रूव्ड बाय एजेंसी, किस समय मिला, किस तारीख में, 28 सितंबर को। अब इसके बाद यहाँ पर ये देख रहे हैं सैंक्शन स्टेटस, ये अभी पेंडिंग में है, पेंडिंग फॉर सैंक्शन क्रिएशन, ये भी पेंडिंग में है। और जो फाइल स्टेटस है बैंक रिसीव 28 सितंबर 2024, ये यहाँ पर आप तारीख देख रहे हैं। अब जो क्रेडिट स्टेटस है क्या लिखा है क्रेडिट स्टेटस में, पेमेंट पेंडिंग एट बैंक, यानी कि बैंक की तरफ से जो पेमेंट है वह पेंडिंग में है। इस प्रकार से क्यों लिखा आ रहा है, देखिए जब आप अपना इसी प्रकार से pm kisan योजना की 18वीं किस्त का पैसा चेक करेंगे ठीक है, तो यदि आपका भी इस प्रकार से लिखा आ गया तो समझ लीजिए आपके बैंक खाते में 18वीं इंस्टॉलमेंट 5 अक्टूबर 2024 को जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी डीबीटी के माध्यम से ट्रांसफ़र करेंगे तो उस तारीख में ही आपके बैंक खाते में ये दो हज़ार रुपये किस्त आपको प्राप्त हो जाएगी। अब देखिए, बहुत से किसानों के मन में ये सवाल चल रहा होगा कि उन इनको तो सत्रहवां यानी कि सत्रह किस्त इनको मिल चुकी है, लेकिन यहाँ पर ये इंस्टॉल वन क्यों लिखा आ चुका है। अब देखिए, जो ये पीएम यानी कि पीएमएस पोर्टल है, एक से लगाकर यहाँ पर अट्ठारह तक ये शो नहीं करता। बहुत से ऐसे किसान हैं जिसका शो हो जाता है, लेकिन ज़्यादातर संख्या में ये शो नहीं हो पाता। ठीक है, तो यहाँ पर इस प्रकार से इनका वन लिखा आ चुका है, इसलिए हमने सबसे पहले आपको प्रूफ के साथ ये दिखाया कि इनको सत्रहवां किस्त का पैसा भी मिल चुका है। अब यहाँ पर जहाँ पर एक लिखा है, यहाँ पर एक नहीं है, ये अट्ठारह है, यानी कि इनको अब अट्ठारहवीं इंस्टॉलमेंट मिलने वाली है पाँच अक्टूबर 2024 को। और आप इसी प्रकार से अपना pm kisan योजना की जो अट्ठारहवीं किस्त का पैसा है वह चेक कर सकते हैं इस पोर्टल पर आकर। यहाँ पर आपको ओटीपी की आवश्यकता नहीं है, बस आपके पास आपका रजिस्ट्रेशन संख्या होना चाहिए और यहाँ से आप अपना योजना का पैसा देख सकते हैं। अब देखिए, पाँच अक्टूबर को जहाँ पर क्रेडिट स्टेटस से पेंडिंग है तो यहाँ पर आपको पेंडिंग लिखा नहीं मिलेगा, किस तारीख में क्रेडिट किया गया है वह तारीख यहाँ पर आपको लिखी मिल जाएगी। किस प्रकार से होगी तो देखिए, जैसे यहाँ पर ये पेमेंट सक्सेस लिखा आ चुका है और इस प्रकार से ये लिखा गया तो यहाँ पर फिर आपको तारीख जैसे दिख रही है तो यहाँ पर भी आपको ये तारीख लिखी मिल जाएगी। तो ये तो जानकारी थी कि pm kisan योजना का जो पैसा है अठारहवीं किस्त का, वे किस प्रकार से चेक किया जाता है, कैसे देखा जाता है, ये तो तरीका आपने समझ लिया। अब बात करते हैं कि करोड़ों भारत के वे कौन से किसान हैं जिनको अठारहवीं इंस्टॉलमेंट नहीं मिल पाएगी, बैंक खाते में ट्रांसफ़र नहीं हो पाएगी। देखिए, बहुत से ऐसे भी किसान हैं जिनको सत्रहवीं किस्त नहीं मिली, सत्रहवीं किस्त सत्रहवीं किस्त का पैसा ट्रांसफ़र नहीं किया गया। क्यों नहीं किया जाता? क्योंकि बहुत से ऐसे किसान हैं जिनका ई के वाई सी का कार्य अभी तक अधूरा है और बहुत से ऐसे किसान हैं जिनका जो लैंड सीडिंग कार्य है, यानी कि ज़मीन या फर्द जो खतौनी होती है उसको अपडेट कराने में उन्होंने अपना अपडेट नहीं कराया। जी हाँ, और यदि हम तीसरे कार्य के बारे में बात करें तो लाखों करोड़ों ऐसे भी किसान हैं जिनका डीबीटी एक्टिव नहीं है।
एनपीसीआई मैपिंग नहीं है, क्योंकि सरकार जो यह योजना है वह डीबीटी के माध्यम से ही पेमेंट करती है, आधार बेस्ड पेमेंट किया जाता है। अब जिसका पूरा नहीं होगा उनको अट्ठारहवीं किस्त प्राप्त नहीं हो सकेगी और यही एक सबसे बड़ा कारण है जो ये पैसा है रिजेक्ट हो जाता है। समझ रहे हैं? इन यही वो किसान हैं जिनको ये पैसा नहीं मिलेगा अठारहवीं किस्त का, उनका रिजेक्ट शो होगा। जी हाँ, और यहाँ पर रिजेक्ट आपको लिखा मिलेगा, जहाँ पर ये पेंडिंग है ये पेंडिंग में ही रहेगा, ये किस्त का पैसा प्राप्त नहीं हो सके। अट्ठारहवीं किस्त का पैसा केवल उनको मिलेगा जिनका ई के वाई सी का कार्य पूरा होगा, लैंड सीडिंग का कार्य पूरा होगा और बैंक खाते से Aadhaar card link, NPCI mapping और डीबीटी इनेबल यानी कि डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर, उन्हीं के बैंक खाते में अट्ठारहवीं किस्त का पैसा ट्रांसफर किया जाएगा। आज की जानकारी में बस इतना ही। यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी पसंद आई तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। लास्ट में हम निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।